Hello everyone, welcome to Gulshan Academy. और आज हम इस वीडियो में जो चर्चा करने वाले हैं वो करने वाले हैं मोंट्रियल प्रोटोकॉल पर। तो UGC-NET Paper 1 में अगर आप देखेंगे पीपल एंड ENVIRONMENT में, तो एक टॉपिक दिया हुआ है मोंट्रियल प्रोटोकॉल का, तो वो जो है आज हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक दे, ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें जितने भी पॉइंट्स हो सकते थे वो सारे के सारे मैंने कवर किए हैं इस वीडियो में, ठीक है। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं UGC-NET Paper 1 के लिए तो आप जो है हमारी प्लेलिस्ट फॉलो कर सकते हैं, जहां पर मैंने अपने हैंड रिटन नोट्स पर वीडियोस बना रखी है। ठीक इसी प्रकार से हर एक टॉपिक पर आपको वहां पर वीडियो मिल जाएगी, टीचिंग एप्टीट्यूड पर, रिसर्च एप्टीट्यूड कर पर, ठीक है ना, कम्युनिकेशन पर, आईसीटी पर। लिंक जो है मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दी है, ठीक है, तो वहाँ से आप जो है कवर कर सकते हैं। एक्सप्लेन्ड वीडियो के नाम से हमारी प्लेलिस्ट है, ठीक है ना, UGC-NET Paper 1 के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मोंट्रियल प्रोटोकॉल समझने से पहले आपको जो है ओजोन डिप्लीशन यानी कि ओजोन क्षरण जो है वो समझना पड़ेगा, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। देखें, हमारी पृथ्वी पर निरंतर कुछ गैसें हैं जो इस्तेमाल की जाती हैं, जैसे कि सी एफ सी हो गया, एच सी एफ सी हो गया, ठीक है ना, हेलॉन हो गया और नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गया। तो ये ऐसी गैसें होती हैं जो हमारे वातावरण में जो है एक गैस होती है जिसका नाम है ओजोन गैस, ठीक है ना, उसको ख़त्म करती हैं। अब ओजोन गैस का हमारी पृथ्वी पर काम क्या होता है, सबसे पहले ये समझते हैं। तो सूर्य की जो किरणें हैं, जिसे हम कहते हैं अल्ट्रा वायलेट रेज, जिसे हम हिंदी में कहते हैं पराबैंगनी किरणें, तो ये किरणें जब पृथ्वी पर आती हैं तो उससे पहले समताप मंडल में एक गैस पाई जाती है जिसे हम कहते हैं ओजोन गैस, जिसे ओ थ्री के रूप में भी लिखते हैं, ठीक है। तो ये जो गैस है ओजोन गैस, इसकी खोज 1840 में हुई थी और इस गैस का काम ये होता है कि सूरज से आने वाली जो यूवी रेज हैं यानी पराबैंगनी किरणें जो हैं उनको छानना, ठीक है ना, उनको छान करके पृथ्वी पर भेजना, ठीक है। और अगर ये गैसें ना हो तो क्या होगा? अगर ओजोन गैस हमारी पृथ्वी पर, यानी कि हमारी पृथ्वी पर कहाँ, वायुमंडल पर, ठीक है ना, वायुमंडल को क्योंकि परतों में बांटा गया है, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, तो हमारे वायुमंडल की जो समताप मंडल वाली परत है वहाँ पर ये गैस जो है पाई जाती है, ठीक है। तो ये गैस अगर ख़त्म हो जाती है हमारे समताप मंडल में तो ये पराबैंगनी किरणें जो हैं वो सीधा पृथ्वी पर आएंगी। तो जब ये सीधा पृथ्वी पर आएंगे बिना छने हुए, तो होगा ये कि कई प्रकार की समस्याएं हमारे समक्ष होंगी, जैसे कि हमारे वातावरण, पर्यावरण और मानव सभी पर जो है इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। तो इस कारण हम कह सकते हैं कि ओजोन गैस जो है ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, ठीक है, वायुमंडल में।
लेकिन इन गैसों के कारण, जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया, हेलोन हो गया, नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गया, ये गैसें जो हैं इन गै, ये ओजोन गैस को ख़त्म करती जा रही हैं, ठीक है, जिसके कारण जो है यहाँ पर गैप हो रहा है और गैप होने से क्या हो रहा है कि ये पराबैंगनी किरणें हमारी पृथ्वी पे सीधा आ रही हैं, इससे हमें कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, ठीक है। अब इसी इन्हीं गैसों को कम करने के लिए, इन्हीं गैसों को रोकने के लिए, ओजोन गैस के संरक्षण के लिए जो है ये प्रोटोकॉल जो है बनाया गया था, जिसे हम कहते हैं मोंट्रियल प्रोटोकॉल, ठीक है। तो कितने जितने महत्वपूर्ण बिंदु हैं मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है ना, कि मोंट्रियल प्रोटोकॉल जो है वो एक प्रकार की अंतर्राष्ट्रीय संधि है, ठीक है, जो कि ओजोन परत के क्षरण हेतु जिम्मेदार पदार्थों के उत्पादन एवं उपभोग में कमी लाने हेतु तैयार की गई थी। जब देखा गया कि ओजोन परत जो है वो निरंतर इसमें कम होती जा रही है, ख़त्म होती जा रही है, तब जो है ये संधि पर चर्चा की गई और कोशिश ये की गई कि जल्द से जल्द जो है इन गैसों को रोका जाए, ठीक है। तो ये कब अपनाया गया ये प्रोटोकॉल? तो 16 सितंबर 16 सितंबर 1987 यानी 1987 में जो है इसको अपनाया गया था। 16 सितंबर की डेट आपको याद रखनी है। इसी दिन जो है ओजोन दिवस भी मनाया जाता है, ठीक है ना। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है अगर आपसे पूछे तो 16 सितंबर को ही मनाया जाता है, ठीक है। तो और मोंट्रियल प्रोटोकॉल कब अपनाया गया? तो 16 सितंबर 1987 को ही अपनाया गया था। लागू कब किया गया था? तो लागू की डेट आपको याद रखनी है 1 जनवरी उन्नीस सौ नवासी को जो है इसको अपनाया गया था, 1989 में, ठीक है ना। और भारत ने कब इसमें अपने हस्ताक्षर किए थे? तो इस प्रोटोकॉल पर भारत ने हस्ताक्षर किए थे उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है ना। 1992 में जो है भारत ने इस पर जो है हस्ताक्षर किए थे। और इसमें यूएनओ का एक कह सकते हैं कि एक संस्था है यूएनईपी, जिसका पूरा फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, ठीक है ना, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, इसका महत्वपूर्ण योगदान था। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में किस संयुक्त राष्ट्र संघ के की संस्था का महत्वपूर्ण हाथ था या महत्वपूर्ण भूमिका थी, तो आपको याद रखना है यूएनईपी का, ठीक है ना, महत्वपूर्ण भूमिका थी उसकी। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है 1987 के तहत इसमें क्या-क्या बातें की गई थी वो भी आपको याद रखनी है। इसके तहत ये बोला गया कि जितने भी विकसित देश हैं, ठीक है, जितने भी विकसित देश हैं, ये देश क्या करेंगे, 2000 तक, सन 2000 तक जो है सीएफसी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन के उपयोग और उत्पादन पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा देंगे, ठीक है। विकसित देशों को, तो विकसित देशों को कहा गया कि भाई 2000 तक आपको जो है जितने भी आप सीएफसी का उत्पादन करते हैं, उपयोग करते हैं, उसको पूरी तरह से आपको रोकना होगा, ठीक है। और जो विकासशील देश थे, विकासशील देश जो थे उनको ये कहा गया कि आपको सीएफसी का उत्पादन और उपभोग जो है वो 2010 तक बंद करना होगा, यानी कि उनको 10 साल जो है अतिरिक्त दिए गए थे सीएफसी का उत्पादन व उपभोग को रोकने के लिए।
ठीक है, अब इतना आपको याद रखना है, ठीक है। और जितने भी वो अल्प विकसित देश वगैरह थे उनको जो है इसमें और अधिक छूट दी गई थी। इस संधि में कहा जाता है उन्नीस सौ संतानवे, सॉरी उन्नीस सौ संतानवे कह रहा हूँ, एक सौ संतानवे देशों ने अनुमोदन किया था, यानी अपने हस्ताक्षर इस पे किए थे। और ये दुनिया का, याद रखना है आपको, ये दुनिया का ऐसा पहला, ऐसी पहली संधि बन गई है जिस पर सबसे ज़्यादा देशों ने हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। अभी तक ऐसी कोई संधि या कोई ऐसा समझौता नहीं हुआ है जिस पर इतने सारे देशों ने अपनी सहमति जाहिर की हो। तो ये संयुक्त राष्ट्र संधि का सबसे पहली संधि बन गई है जिस पे इतने सारे देशों ने अपना अनुमोदन दिया है, ठीक है ना। ये पॉइंट आपको याद रखना है और इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, कई एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अच्छा, वीडियो आप, आपको इस तरह की पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर करा करें, ठीक है ना, क्योंकि आपके लाइक पे ही डिपेंड करती है आगे की वीडियोस, ठीक है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे तो इससे हमें प्रोत्साहन मिलता है नई वीडियोस को बनाने के लिए, ठीक है। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं UGC net paper 1 के लिए तो आप हमारी वीडियोस जरूर देखें जो हमने पहले अपलोड कर रखी है, रिसर्च एप्टीट्यूड, टीचिंग एप्टीट्यूड आदि पर, ठीक है। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है और ऊपर आई बटन पर क्लिक करके भी आप देख सकते हैं, ठीक। अब, अब एक और पॉइंट आपको याद रखना है, वो ये है कि बहुपक्षीय कोष, तो मोंट्रियल प्रोटोकॉल के अंतर्गत जो है 1991 में विकासशील देशों के लिए जो है एक बहुपक्षीय कोष बनाया गया था। ये क्या करता है, ये मदद करेगा विकासशील देशों को कि वो जो है सीएफसी जैसी गैसों को कम से कम किस तरीके से इस्तेमाल कर सकती हैं, ठीक है। उनको विकल्प प्रदान करने के लिए जो है इसकी खासतौर से स्थापना की गई थी बहुपक्षीय कोष की, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो आज की वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें ताकि इस तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। पहले की वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करके आप देख सकते हैं। सो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.